तो देखिए फ्रेंड्स, हमने बकेट को भर लिया है और इसे मैंने इतना खाली रखा है ताकि जो चीज़ हम इसमें डालने वाले हैं उससे पानी ओवरफ्लो ना हो। तो सबसे पहले हम फ्रेंड्स इसमें डालेंगे केले। केले के जो छिलके होते हैं फ्रेंड्स, उसको आप रख लीजिए और अगर आप चाहें तो इसको सुखा के इसका पाउडर बनाकर भी इसमें इस तरीके से लिक्विड खाद बना सकते हैं। आप एक कटोरी के करीब इसका केले के छिलके का पाउडर लीजिए जो सूखा हुआ हो, और उसके बाद में फ्रेंड्स आप इसको पानी में डाल के इसकी अच्छे से टी बना सकते हैं। इसके बाद में हम लेंगे फ्रेंड्स ये जो सूखी हुई चाय पत्ती है, हमने इसे अच्छे से धो लिया है, यूज़ की हुई चाय पत्ती है, हमने इसे बहुत अच्छे से धो लिया है और इसे हमने धूप में भी सुखा लिया है। तो आपको इस तरीके से लेना है फ्रेंड्स। अगर आप धोएंगे नहीं और सुखाएंगे नहीं फ्रेंड्स तो ये जो पानी हम इसमें डाल रहे हैं तो ये काफ़ी चिकनी हो जाएगी और काफ़ी ज़्यादा मतलब इसको छानने में प्रॉब्लम आएगी और plant में फ्रेंड्स इसकी जो ये चींटी वगैरह होती है इसकी वजह से उसमें चींटी लग जाएगी। तो इसलिए आपको जो चाय पत्ती लेनी है फ्रेंड्स वो आपको धो के और धूप में एक दिन सुखा लेनी है। तो ये भी आप डाल दीजिए इसके अंदर फ्रेंड्स। और इसके बाद में हम लेंगे फ्रेंड्स ये उपले। तो उपले भी आप दो से तीन टुकड़े के करीब ले सकते हैं फ्रेंड्स। ये जो दस लीटर की बकेट है फ्रेंड्स, इसमें आपको इस तरीके से इतनी चीज़ों को लेना है। आप क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने plant के अकॉर्डिंग। पर फ्रेंड्स जब हम इतनी मात्रा में जब हम फर्टिलाइज़र बना रहे हैं तो फ्रेंड्स इसमें क्या होगा कि हम इससे डबल पानी मिलाएंगे। मतलब अगर एक बकेट पानी लिया है तो हम तीन बकेट पानी और मिलाएंगे, तो इसलिए ये काफ़ी होगा। आ, तीन बकेट मिलाकर हमारे पास में तकरीबन फ्रेंड्स इसमें बीस लीटर पानी हो जाएगा। तो हम इतना ही लेंगे। अगर आप 20 लीटर पानी बनाना चाहते हैं तो 5 लीटर की बकेट में ही आप ये तैयार करें। अब इसको फ्रेंड्स हम पूरी ओवरनाइट इसको अच्छे से सोख के लिए रख देंगे। ये केले के छिलके अच्छे से गल जाएंगे फ्रेंड्स और चाय पत्ती का भी जो आ, वो है रस है जो वो निकल जाएगा, पानी में मिल जाएगा और कंडे भी अच्छे से सूख जाएंगे, इसके अंदर से भीग जाएंगे और फिर हम इसे अच्छे से मैश करके निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स अगर आप चाहें इसमें तो थोड़ी सी छाछ या मट्ठा भी डाल सकते हैं, थोड़ा सा गुड़ भी डाल सकते हैं, उससे काफ़ी ज़्यादा अच्छे से इसकी जो खाद है वो अच्छी बनेगी। और इसको आप इंडोर आउटडोर सभी जो अपने पौधे हैं उसके ऊपर आप शावर कर सकते हैं, आप उसको दे भी सकते हैं। देने से पहले plant को एक दिन पानी मत दीजिएगा फ्रेंड्स, तो काफ़ी अच्छा इसका इफेक्ट आएगा। आप देख पाएंगे कि पौधों के ऊपर अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है। सब्जी के जो plant है उनको वो देंगे आप तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी मात्रा में और बड़े साइज में आपके वहाँ पर सब्जियां लगेंगी। और जो इंडोर plant है उनकी जो पत्तियां हैं वो काफ़ी ज़्यादा ग्रीन हो जाएंगी, उनकी ग्रोथ भी बढ़ेगी। तो गर्मी में अगर हम कोई और दूसरी खाद नहीं दे सकते हैं फ्रेंड्स, तो हम इस तरीके की लिक्विड और जो ऑर्गेनिक खाद है, जो ठंडी खाद है हमारे plant को जो जलाए नहीं, उसको हम देंगे तो काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट हो पड़ेगा। तो फ्रेंड्स इसको हम ओवरनाइट के लिए रख देते हैं और इस तरीके से हमें इसे ढकना है फ्रेंड्स। और अब इसे हम कल सुबह खोलेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये पूरी नाइट आराम से इसको हमने सोक किया था कंडों को, उपलों को। और ये जो केले के छिलके आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये भी काफ़ी अच्छे से गल चुके हैं। चाय पत्ती का जो अर्क था, जो जूस था, वो भी अच्छे से मिल गया है। उसका पानी का कलर भी आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये काफ़ी ज़्यादा डार्क हो गया है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स हमें इसके फर्टिलाइज़र को बनाना है। अब इसे यूज़ करने का तरीका भी मैं आपको बता देती हूँ फ्रेंड्स कि ये जो आप देख रहे हैं बकेट, इसमें हमने पाँच लीटर पानी से थोड़ा कम लिया था। तो अब आप फ्रेंड्स इसमें तीन बकेट पानी और मिलाएँगे। अच्छा कोई बड़ा सा टब या बकेट ले लीजिए, उसमें मिला लीजिए। अगर आपके पास में इतने सारे plant नहीं है कि आपका ये जो लिक्विड है, ये एक ही बार में यूज़ हो जाएगा तो आप इसको आराम से स्टोर करके रख सकते हैं। आप पंद्रह दिन के बाद में भी इसको यूज़ कर सकते हैं मतलब कि एक बार इसे देना है, उसके बाद में ही पंद्रह दिन हो जाए, उसके बाद में ही इसे यूज़ करना है दोबारा से plant में। तो पंद्रह दिन या महीने में दो बार इसको आप यूज़ कर सकते हैं तो काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट देखने को मिलेगा। तो आप फ्रेंड्स इसको मतलब कि इस तरीके से इतना सा लीजिए और पूरा पानी भर लीजिए। मैं आपको दिखाती हूँ फ्रेंड्स कि आपको कैसे देना है plant पर। तो देखिए फ्रेंड्स, इस बट, बकेट में हमने जितना पानी लिया था उसमें हमने सारे जो उपले थे वो डाले थे, केले के छिलके और चाय पत्ती डाली थी। और ये बकेट भी पाँच लीटर पानी से भर चुकी है फ्रेंड्स। अब हम इसमें ये जो बनाया हुआ लिक्विड हमारा फर्टिलाइजर है उसको हम किस तरीके से डालेंगे वो मैं आपको बता रही हूँ कि आपको पाँच लीटर में थोड़ा कम पानी लेना है फ्रेंड्स। और अगर आप चाहें तो छान सकते हैं। और अगर आपको इस तरीके से देना है अच्छा लगता है तो इस तरीके से दे दीजिए। तो एक डिब्बा मैंने डाला है और एक और डिब्बा मैं डाल दूँगी। बस इतना लिक्विड आपको डाल के इसको इतना पतला पतला सा एक लिक्विड बनाना है। और अगर आप इसको plant के ऊपर स्प्रे करेंगे फ्रेंड्स, देखिए मैं हर पंद्रह दिन में इसके ऊपर स्प्रे करती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, स्पाइडर plant है, ये मेरी पिटूनिया है। और जितने भी आप फ्लावर के plant देखिए फ्रेंड्स, ये मेरी जो मैं बताती हूँ आपको, देखिए ये मेरी विनका है और विनका भी देखिए फ्रेंड्स कितना खूबसूरत लग रहा है। मैं इसकी ग्रीन पत्तियाँ देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से इसकी पत्तियाँ ग्रीन हैं इस लिक्विड को यूज करने से। ये देखिए फ्रेंड्स, ये भी मेरा एक चाइनीज अरेका पाम है फ्रेंड्स और ये सारे क्रोटोन है यहाँ पर, डिफेनबाकिया भी रखे हुए हैं फ्रेंड्स। तो सबकी ग्रोथ काफी अच्छी चल रही है। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये मार्बल मनी plant है और बहुत सारे ये देखिए सिंगोनियम है फ्रेंड्स और सभी की ग्रोथ सभी की ग्रोथ काफी अच्छी चल रही है सिर्फ इस लिक्विड फर्टिलाइजर की वजह से फ्रेंड्स। तो आप अपने घर में बनाइए फ्रेंड्स इसको, काफी इजी है, बहुत ही आसानी से मिल जाती है। इस वक्त आपको जो केले हैं वो काफी अच्छे मिल रहे होंगे फ्रेंड्स, तो उसके जो छिलके हैं उसको आप फेंकिए मत, यूज कर लीजिए। चाय पत्ती को आप थोड़ा सा दो से तीन वॉश कर लीजिए फ्रेंड्स, उसे थोड़ा सा धूप में सुखा लीजिए और उसके बाद में फ्रेंड्स फिर आप इसमें डाल के बना लीजिए। तो ये बहुत अच्छी लिक्विड है, नाइट्रोजन युक्त आपकी लिक्विड फर्टिलाइजर है, आप अपने plant में देंगे फ्रेंड्स तो काफी अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा और आपका गार्डन भी इस तरीके से गर्मी में भी ग्रीन रहेगा। आपके जो plant है उसकी एक भी पत्ती पीली नहीं पड़ेगी फ्रेंड्स, मैं गारंटी के साथ में कहती हूँ। अगर आप सही मात्रा में और सही तरीके से यूज करेंगे तो जो आपके plant है वो इसी तरीके से काफी ज्यादा खूबसूरत होंगे। तो फ्रेंड्स ये आपको सिर्फ़ पंद्रह दिन में एक बार यूज़ करनी है। आपकी जो plant है उसकी मिट्टी काफ़ी सूखी हुई हो तब यूज़ करनी है। और फ्रेंड्स आपको इसको इस तरीके से ही बनाना है, काफ़ी पतला पतला। आप इसको डायरेक्ट इस तरीके से दे देंगे तो फ्रेंड्स आपका जो plant है वो मर जाएँगे। तो आप इस तरीके से दीजिए फ्रेंड्स, और जो अपने plant है उसको इस तरीके से गर्मी में आप ग्रीन बना के रखिए, मरने से बचाइए। और काफ़ी अच्छी मतलब कि आप बहुत ही बढ़िया तरीके से इसकी ग्रोथ होगी। आप मेरे सारे plant देख लीजिए फ्रेंड्स, बहुत प्यारे हैं और बहुत ही खूबसूरत हो रहे हैं। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे बताइएगा ज़रूर। अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मेरे चैनल पे अगर नए हैं सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा फ्रेंड्स। मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में नई plant की जानकारी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।